चलिए आगे बढ़ेंगे। बाजपुर कैबिनेट मंत्री अरविंद पांडे के जन्मदिवस पर के उपलक्ष्य में आपको बता दें कि राज्यपाल यहां पर पुरस्कार प्राप्त शिक्षक धर्मेंद्र बशेड़ा ने जन समाज सेवियों की मदद से राजकीय इंटर कॉलेज बरहैनी में वृक्षारोपण किया गया है, जिसमें नीम और साथ ही कई पेड़ों का यहाँ पर लगाए गए हैं, गुड़हल और कनेर, साथ ही गुलमोहर आदि के पेड़ों को लगाया गया है। छाया और फूलदार वृक्षों का यहाँ पर वृक्षारोपण किया गया है। साथ ही आपको बता दें धर्मेंद्र बशेड़ा ने कहा है कि हर व्यक्ति को शुभ अवसर पर एक वृक्ष जरूर लगाना चाहिए, साथ ही उनकी देखरेख की जिम्मेदारी भी स्वयं ही लेनी चाहिए ताकि वह सुख ना पास यहाँ पर सूख ना सकें, जिससे कि उनकी देखरेख समय पर हो सके, क्योंकि वृक्ष से पर्यावरण बनता है और साथ ही आपको बता दें कि जिससे कि ऑक्सीजन की कमी नहीं होती है। तो आपको बता दें कि जन्मदिन के उपलक्ष्य पर यहाँ पर कई प्रकार के पेड़ लगाए गए हैं, फूलों और छायादार पेड़ लगाए गए हैं और उन्होंने एक बताया है कि लोगों को ऐसे शुभ अवसर पर पेड़ लगाने चाहिए और साथ ही उनकी स्वयं सुरक्षा करनी चाहिए, समय से पानी आनी देना चाहिए जिससे कि वो सूख ना सकें। तेजी से फैल रहे कोरोना संक्रमण की रोकथाम, नियंत्रण और सेवा कार्य में लगे हुए कोरोना योद्धाओं के सम्मान और हौसला अफजाई शासन प्रशासन के साथ ही तमाम सामाजिक संगठनों, राजनीतिक पार्टियों द्वारा किया जा रहा है। और इसी क्रम में टनकपुर भाजपा जिला अध्यक्ष दीपचंद्र पाठक के नेतृत्व में स्वास्थ्य कर्मियों को प्रतीक चिन्ह भेंट कर कोविड मरीजों और तीमारदारों को प्रोटीन पाउडर और पुष्प वर्षा कर उनका सम्मान और उत्साहवर्धन किया गया है। साथ ही कांग्रेस पार्टी के नगर अध्यक्ष अनिल चौधरी पिंकी के नेतृत्व में एफ सी आई में कार्यरत मजदूरों को एन नाइन्टी फाइव मास्क और साथ ही आपको बताते चले सैनिटाइज़र और कोरोना से लड़ने वाली कुछ दवाइयों को भी यहाँ पर वितरित किया गया है, जिसके बाद लोगों ने विस्तार यहाँ पर करने वाले सभी सामाजिक संगठनों और राजनीतिक पार्टियों का आभार भी व्यक्त किया है। आपको बता दें कि जिन लोगों ने इन सामानों को वितरित किया है उन राजनीतिक पार्टियों का यहाँ पर आभार भी व्यक्त किया गया है। आपको बता दें कि इस दौरान मास्क सहित सैनिटाइजर और साथ ही कोरोना से लड़ने वाली दवाइयों को भी यहाँ पर लोगों को वितरित किया गया है। इस दौरान लोगों ने यहाँ पर आभार भी व्यक्त किया है।
तो आपको बता दें कि इस दौरान लोगों को जागरूक भी किया गया है कि आप लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, साथ ही मास्क लगाकर बाहर निकलें और साथ ही यहाँ पर लोगों को मास्क भी वितरित किया गया है और सैनिटाइज़र भी वितरित किया गया है। इसी दौरान आपको बता दें कोरोना से लड़ने वाली कुछ दवाइयों को भी दिया गया है। तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर वितरण किया गया है। कई लोग यहाँ पर मौजूद रहे हैं।
उनकी मंगल कामना देते हैं, शुभकामना देते हैं, बधाई देते हैं और ऐसा ही सहयोग उनका हमें सदैव बना रहे, उनका आशीर्वाद हम सब पर बना रहे। और जो हमारा ये अस्पताल है टनकपुर संयुक्त अस्पताल में जो हमारे स्वास्थ्यकर्मी और अपने डॉक्टर्स वगैरह जिस तरीके से दिन रात जान हथेली पर रखकर मेहनत कर रहे हैं और कोविड के पेशेंटों को यहाँ से ठीक कर कर भेज रहे हैं, तो उन लोग उन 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 स्वास्थ्यकर्मियों को हम लोग यहाँ पर बधाई देते हैं, उनका आभार व्यक्त करते हैं। और साथ में जो यहाँ पर हमारे जो कोविड के पेशेंट हैं उन लोगों को भी मैं शुभकामना देता हूँ कि आप जल्दी स्वस्थ होकर पुनः अपना जीवन यापन करें, आप स्वस्थ हुए। और साथ में जो हमारे यहाँ फ्रंट लाइन वर्कर हैं उन सब लोगों को भी मैं बधाई देता हूँ, शुभकामना देता हूँ कि आपके द्वारा दिन रात यहाँ पर मेहनत की जा रही है। साथ में जो यहाँ पर कोविड का जो काल है ये भी जल्दी निकल जाएगा। इसमें एक संदेश देना चाहता हूँ सभी लोगों को कि कोविड की गाइडलाइनों का पालन करें।
चलिए हल्द्वानी का रुख कर लेते हैं। हल्द्वानी में देर रात से हो रही मूसलाधार बारिश ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। वहीं बारिश के चलते हाईवे पर आए मलबे से एन एच सत्तासी बंद हो गया है और आपको बता दें कि हाईवे पर यहां पर राहगीरों को आवाजाही ठप हो गई है। मलबे की जानकारी मिलते ही लोक निर्माण विभाग द्वारा हाईवे के मलबे को हटाया जा रहा है, जहां लोक निर्माण विभाग को काफ़ी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। वहीं एस एस पी प्रीति प्रियदर्शनी ने बताया है कि पुलिस टीम मौके पर मौजूद है और सभी छोटे वाहनों की आवाजाही शुरू कर दी गई है। जिसके अलावा आपको बता दें कि लगातार बरसात होने से मलबा आ रहा है और बड़ी गाड़ियों के लिए यहां पर रास्ता डाइवर्ट किया गया है। मौसम विभाग से मिले अलर्ट के चलते पुलिस चौबीस घंटे अलर्ट पर है। आपको बता दें बारिश के चलते सड़क पर मलबा आ गया था, जिसको हटाने के लिए मौके पर वहां पर प्रशासन पहुंचा और मलबे को हटाया गया, जिससे कि जो रास्ता जाम था वो सुचारू रूप से प्रारंभ किया गया।
ये आसपास में जो मलबा है उसकी वजह से हमारा एन एच ब्लॉक हो रहा है और वहाँ पे जे सी बीज़ भी लगातार काम कर रही हैं, एस डी आर एफ की टीम और हमारी थाने की भी फोर्स वहाँ पे मौजूद है। और रह रह करके चूंकि बारिश हो रही है तो रह रह करके मलबा नीचे आ रहा है, तो जब भी सावधानी पूर्वक हम रोड खुलवा करके गाड़ियों को निकलवा पा रहे हैं। बट हमने जो है बड़ी गाड़ियों के लिए रास्ता डाइवर्ट कर दिया ताकि कोई भी अनहोनी घटना ना हो सके और यहाँ से जाने वालों के लिए भी हम लोग रास्ता डाइवर्ट कर रहे हैं।